नमस्कार अनिल जी।
नमस्कार शिरीषा।
अनिल जी, अ, काफी दिनों से सोना बढ़ रहा है, मगर आज सोना गिर चुका है, क्यों सर?
देखिए, सोने में जो गिरावट है ना, वो अभी काफ़ी टेम्पररी हो गई है। इसकी एक वजह है, मैं आपको वो दिखाना चाहता हूँ। इनफैक्ट दिखाने से पहले मैं गोल्ड प्राइसेस भी दिखाना चाहूँगा, क्योंकि जो स्पॉट गोल्ड मार्केट का प्राइस है उसमें 24 कैरेट गोल्ड या फिर 22 कैरेट गोल्ड का, वो सभी को खरीदने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। So let's start with the spot gold price. तो अगर आप देखिए शिरीषा, 7320 रुपीस का प्राइस कल था, आज 33 रुपीस गिर करके 7287 हो गया। That is 24 carat gold per gram. Okay, which means you can buy a gold coin और अ गोल्ड बिस्किट। बट इसका यूसेज क्या है? You are just jamming your money, आप अपना पैसा फंसा रहे हो। मगर जिस किसी का यूसेज अलग-अलग होता है वो अपनी मर्जी से कर सकते हैं, जो मोस्ट वेलकम. यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन मैं नहीं देना चाहूंगा, क्योंकि ये एक एजुकेशनल बेस्ड प्रोग्राम है, आपको इन्फॉर्मेशन हम लोग देते हैं ऑन अ डेली बेसिस। तो यहाँ पर हम बात करेंगे 22 carat gold which has got more than 70% of the consumers, जो 70 से 90% तक हर ग्राहक वो लोग बाई करते हैं गोल्ड ज्वेलरी, चाहे वो अंगूठी हो या चैन हो या फिर नेकलेसेस। सो इसमें जो डिमांड है उसके वजह से अगर हमने देखा तो कल का प्राइस था 6710 rupees, but whereas today आज का प्राइस है 6680 rupees, which means gold has fallen by 30 rupees per gram. ठीक है, ये जो जेवरात जो आप खरीद रहे हो, क्योंकि कल एक छोटा सा करेक्शन इंटरनेशनल मार्केट में लंदन के बुलियन मार्केट में हुआ था, उसी वजह से हमारा इंडिया का गोल्ड फ्यूचर मार्केट में भी छोटा सा फॉल आया, मगर आज थोड़ा बड़ा फॉल आ गया। दैट मींस जो कल का जो फॉल स्टार्ट हुआ था वो आज भी कंटिन्यू हो रहा है गोल्ड मार्केट में। तो वो भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा शिरीषा। तो ये देखिए Sirisha, this is a gold video chart. यहां पे चार्ट में आप देख सकते हैं gold futures which is about completely 4 hours का चार्ट है ये एमसीएक्स मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज में। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, just time for your information मैं यहाँ पे दिखा रहा हूं फिर से ड्रॉ करके, सो दैट आपको दर्शकों को सभी को समझ में आ जाएगा। अगर आप देखें तो जैसे ही सोना बढ़ता गया था वो सपोर्ट लेते हुए बढ़ रहा था ट्रेंड लाइन के ऊपर में। यहां पर देखिए ट्रेंड लाइन टूट चुका था because it has come beyond trend line. Trend line के नीचे आने के बाद हम हमेशा क्या कहते हैं कि सोना गिरेगा, तो सोना जब गिरेगा तो आप उसको सेल करिए। तो सेल करने के बाद में अगर लॉस आया तो वो हम कैसे पहचाने? तो ये देखिए यहां पर सोना गिरते गिरते इमीडिएटली बढ़ गया। So how should you know सोना गिरने वाला सोना सडनली बढ़ गया, फिर गिरने वाला है, ये हम कैसे पहचाने? तो मैं आपको दिखाता हूं टू यूज अनदर टूल। इसको हम लोग कहते हैं, ये एग्जैक्टली कंप्लीटली ये टूल को हम कहते हैं पिच फोर्क।
ओके।
तो ये देखिए पिच फोर्क हम यहाँ पे यूज करके सभी को दिखाना चाहेंगे शिरीषा। तो जैसे ही मैं यहाँ पे ड्रॉ करूंगा, so you can start observing this. ये देखिए जो यहाँ पे जो फॉल हुआ ना शिरीषा, वो फॉल के बॉटम में मैं इस लाइन को क्लिक कर रहा हूं।
हम्म।
I am just clicking it here.
हम्म। हम्म।
Click करने के बाद में मैं इस लाइन को टॉप तक लेके जाऊंगा। तो यहां पर देखिए, जैसे कि आप देख सकते हो, सी यहां पर बेस बना करके गोल्ड हैज बीन राइजिंग, और ये देखिए ब्लू लाइन के ऊपर में फिर से यहाँ पे gold has taken a support and again it has gone above, which means with pitchfork tool से आप परफेक्ट क्लैरिटी से आप ट्रेड कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको लॉसेस नहीं होंगे।
हम्म।
तो जितने भी जो गोल्ड फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं उन सभी को यह रेकमेंड नहीं कर रहा हूं, आप इसको सीखिए। अगर कोई कंफ्यूजन है तो डेफिनेटली आप किसी भी वक्त आप हमारे टेलीकॉलर पे आप कॉल कर सकते हैं और मुझसे या हमारे टीम से बात कर सकते हैं। आपकी सारी जानकारी आपको दी जाएगी, या अगर कुछ डाउट है आप मुझसे भी पर्सनल सवाल कर सकते हैं।
धन्यवाद अनिल जी।
Thank you Sirisha.